नमस्कार, आज की परिचर्चा में आपका स्वागत है। हमारे विषय विशेषज्ञ हैं डॉक्टर शिव पूजन प्रसाद पाठक, जो वर्तमान में भारतीय कॉलेज दिल्ली विश्वविद्यालय में सहायक प्रोफेसर हैं, और मैं इजहार अहमद। आज के व्याख्यान का विषय है राजनीतिक सिद्धांत, उसकी प्रकृति और महत्व। आज हम यह समझने का प्रयास करेंगे कि राजनीतिक सिद्धांत क्या होता है, इसका अध्ययन हमारे लिए कैसे उपयोगी है, यह हमारे लिए क्यों आवश्यक है, सिद्धांत और विचारधारा में क्या कोई अंतर है या दोनों एक है आदि। आज हम राजनीतिक सिद्धांत, उसकी प्रकृति और महत्व के अंतर्गत जिन बिंदुओं पर चर्चा करेंगे वे इस प्रकार हैं। प्रस्तुत पाठ का उद्देश्य अर्थात परिचय जानना, राजनीति क्या होती है, राजनीतिक सिद्धांत क्या होते हैं, राजनीतिक सिद्धांत और राजनीतिक विचारधारा में क्या अंतर है, राजनीतिक सिद्धांत की मानव समाज के लिए क्या उपयोगिता है। मनुष्य एक राजनीतिक प्राणी है, यह निर्विवाद सत्य है, लेकिन राजनीति शब्द कभी-कभी भ्रामक और अस्पष्ट लगता है। सामान्य व्यवहार में हम कह देते हैं कि देखो हमसे ज़्यादा राजनीति ना करो, या कहते हैं कि अमुक व्यक्ति राजनीति विषय का बड़ा ज्ञानी है। पहला कथन व्यक्ति के व्यवहार को दर्शाता है, दूसरा कथन व्यक्ति का राजनीतिक विषय में ज्ञान का भास देता है। इसलिए राजनीतिक शब्द के भ्रामकता से बचने के लिए इसका अर्थ स्पष्ट होना आवश्यक है। राजनीति एक ज्ञान की विधा भी है और क्रिया भी है। राजनीति शास्त्र के अंतर्गत राजनीतिक गतिविधियों का अध्ययन किया जाता है, जिससे राजनीतिक सिद्धांतों का निर्माण होता है। राजनीतिक सिद्धांत में राजनीति विज्ञान और राजनीतिक दर्शन आते हैं। राजनीतिक सिद्धांत और राजनीतिक विचारधाराएँ भी अलग-अलग होती हैं। इस अध्याय में इन्हीं विषयों की जटिलता को कम करने का प्रयास किया गया है। पॉलिटिक्स शब्द की उत्पत्ति यूनानी शब्द पॉलिस से हुई है, जिसका अर्थ है नगर राज्य। यूनानी विचारकों ने नगर राज्य की गतिविधियों को पॉलिटिक्स नाम दिया। राजनीति को समझने के लिए व्यापक दृष्टिकोण की आवश्यकता है। राजनीति के दो पक्ष हैं, एक सैद्धांतिक, दूसरा व्यवहारिक।
सर्वप्रथम राजनीति को राज्य और सरकार के अध्ययन के रूप में जाना जाता है। राज्य और सरकार की गतिविधियाँ तथा उनके क्रियाकलापों को सम्मिलित किया जाता है। गार्नर मानते हैं कि राजनीति की शुरुआत और अंत राज्य से होती है। गिलक्राइस्ट भी इसी मत का समर्थन करते हैं। उनके अनुसार राजनीति शास्त्र के अंतर्गत राज्य और सरकार दोनों का अध्ययन किया जाता है। मूल बात यह है कि राजनीति में वही विषय शामिल किया जाए जो राजनीतिक व्यवस्था की सीमा में होते हैं, जैसे संसद, मंत्रिपरिषद, न्यायपालिका आदि। इस सोच के समर्थक इसमें रुचि लेते हैं कि किसी देश का संविधान, उसके प्रावधान कैसे हैं, वहाँ की कार्यपालिका कैसी है, न्यायपालिका किन सिद्धांतों पर कार्य करती है। यह परंपरागत दृष्टिकोण का हिस्सा है। यह राजनीति के विषय को बहुत सीमित कर देती है। राजनीति राज्य की गतिविधियों का अध्ययन रहा है, लेकिन आज के समय में विशेषकर जनतांत्रिक व्यवस्थाओं में जन सहभागिता इतनी व्यापक हो चुकी है कि राजनीति केवल राज्य की गतिविधियाँ नहीं रही हैं। इस विचार के अनुसार राजनीति के अंतर्गत वे सभी विषय सम्मिलित होते हैं जो लोक विषयक हैं, अर्थात जिनका संबंध जन सामान्य से जुड़ा हो। यह मनुष्य के सार्वजनिक जीवन से संबंधित है। राजनीति के अंतर्गत राज्य से संबंधित विषय के अतिरिक्त वे गतिविधियाँ शामिल होती हैं जो राजनीतिक दलों, दबाव समूहों तथा सामाजिक आंदोलनों के माध्यम से होती हैं। उदाहरण के लिए राजनीतिक दलों द्वारा महँगाई के विरोध में धरना, अन्ना हजारे द्वारा भ्रष्टाचार के विरोध जन आंदोलन, विद्यार्थी संगठनों द्वारा उठाई गई कोई मांग भी राजनीति का हिस्सा है। इस प्रकार राजनीति एक व्यापक प्रक्रिया है। यह राजनीति की धारणा को और विस्तृत कर देती है। इस दृष्टिकोण के अनुसार समाज में विभिन्न समूह या व्यक्ति होते हैं। इन व्यक्तियों या समूहों के अपने हित होते हैं। प्रत्येक व्यक्ति या समूह अपने हितों को प्राप्त करना चाहते हैं, जिनसे उनके मध्य प्रतिस्पर्धा होती है। इस प्रतिस्पर्धा के कारण उनके हितों में संघर्ष होता है। ऐसी स्थिति में यदि कोई नियामक इकाई नहीं होगी तो अराजकता फैल जाएगी। राजनीति का कार्य हितों के बीच उभरे संघर्षों का निवारण करना है या विभिन्न हितों के बीच समन्वय करना है। यह कार्य सामाजिक प्रक्रिया के रूप में होता है। इसका मानना है कि राजनीति संभावनाओं की कला है। यह सिखाती है कि कैसे समझौता करके अपने सबसे अच्छे परिणाम को प्राप्त किया जाए।
इस प्रकार जहां-जहां समूहों के हितों में मध्य संघर्ष होता है, राजनीति वहां-वहां होती है। यह मत उदारवादी विचारकों का है। ऐसा माना जाता है कि मानव हो या राज्य, दोनों के संबंधों में शक्ति का बड़ा महत्व है। राजनीति में वे सभी क्रियाएँ शामिल होती हैं जिसमें शक्ति का प्रयोग होता है। इनका मानना है कि राजनीति केवल लोक विषयक नहीं होती, बल्कि इसमें निजी विषय भी शामिल होते हैं। पारंपरिक दृष्टिकोण से परिवार एक निजी संस्था है। राज्य का हस्तक्षेप परिवार में नहीं होना चाहिए। लेकिन नारीवादियों का कहना है कि परिवार में भी हिंसा होती है, वहाँ भी शक्ति का प्रयोग होता है, इसलिए वो भी राजनीति के विषय क्षेत्र में आते हैं। इस प्रकार प्रथम दो धारणाएँ राजनीति राज्य और सरकार के रूप में और राजनीति सार्वजनिक विषय के रूप में यह बताने का प्रयास करती है कि राजनीति के क्षेत्र क्या है, यह घटित कहाँ होती है, जबकि अंतिम दो धारणाओं में राजनीति का विभिन्न हितों के समन्वय के रूप में और राजनीति शक्ति के अध्ययन के रूप में सरोकार इस बात में है कि निर्णय निर्माण कैसे हो रहा है। राजनीतिक सिद्धांत क्या है, इसको समझने से पूर्व यह समझना आवश्यक है कि सिद्धांत क्या होते हैं। सिद्धांत एक सामान्य कथन होते हैं जो किन्हीं दो विषयों, परिवर्तियों या वस्तुओं के बीच किसी प्रकार का अनिवार्य संबंध दर्शाते हैं, जिसमें एक क्रमबद्धता तथा निरंतरता होती है। इस प्रकार राजनीतिक सिद्धांत राजनीति के विषय पर कुछ सामान्य नियम या कथन प्रतिपादित करते हैं। इन परिवर्तियों के बीच एक क्रमबद्धता तथा निरंतरता होती है। राजनीतिक सिद्धांत के अंतर्गत राजनीति के भिन्न-भिन्न पक्षों का अध्ययन किया जाता है। इसका संबंध मनुष्य के सार्वजनिक जीवन से है। राजनीतिक सिद्धांत यह जानने का प्रयास करता है कि जो राजनीतिक घटनाएँ घटित हो रही हैं, इसमें क्या कोई संबंध है, क्या कारण है कि एक ही राजनीतिक व्यवस्था एक समाज में सफल रहती है और दूसरे समाज में असफल हो जाती है। व्यक्ति को किस सीमा तक अधिकार प्राप्त हो या राज्य को कितना अधिकार है कि वह अपनी सत्ता का प्रयोग कर सके। ऐसी जटिलताओं का विश्लेषण करके राजनीतिक सिद्धांत कथनों के माध्यम से व्यक्त करता है।
ये सामान्य कथन तीन प्रकार के होते हैं। प्रथम, अनुभवमूलक कथन। ऐसे कथन तथ्यात्मक या वर्णनात्मक होते हैं। ये कथन राजनीतिक तथ्यों, पर्यवेक्षणों या इंद्रियजन्य ज्ञान होते हैं। यह व्यक्तियों के राजनीतिक व्यवहारों एवं दृष्टिकोणों के कहे जाते हैं। ऐसे कथनों का सत्यापन हो सकता है। उदाहरण के लिए उत्तर प्रदेश की राजनीति में हिंदू समाज अपनी जाति तथा मुस्लिम समाज अपने धर्म के आधार पर मतदान करता है। अनुभवमूलक कथन राजनीति विज्ञान के अंतर्गत आते हैं। द्वितीय, तार्किक कथन। ऐसे कथन तर्कशास्त्र के नियमों पर आधारित होते हैं। इसमें कार्य कारण का संबंध होता है। इसमें आगमनात्मक और निगमनात्मक पद्धति का प्रयोग होता है, जैसे दो धन दो बराबर चार होता है। तृतीय, मूल्यात्मक कथन। ये आदर्शात्मक कथन होते हैं। इसमें जीवन के आदर्शों, उद्देश्यों एवं मूल्यों की स्थापना का प्रयास किया जाता है। ऐसे कथनों के माध्यम से विचारक या चिंतक यह कहना चाहते हैं कि राजनीतिक व्यवस्था कैसी होनी चाहिए, राज्य में न्याय का स्वरूप कैसा होना चाहिए। राजनीति सिद्धांत के अंतर्गत दो विषय राजनीति विज्ञान एवं राजनीति दर्शन होते हैं। मूल्यात्मक कथन में राजनीति दर्शन के विषय आते हैं। तार्किक व अनुभवमूलक कथन राजनीति विज्ञान के अंतर्गत आते हैं। राजनीति सिद्धांत का कार्य होता है किसी राजनीतिक विषय का वर्णन करना, उसकी समालोचना करना तथा उसका पुनर्निर्माण करना। वर्णन करने का कार्य राजनीति विज्ञान का है तथा समालोचना व पुनर्निर्माण का कार्य राजनीति दर्शन का है। राजनीति शास्त्र में विद्वानों की एक धारा राजनीति को विज्ञान के रूप में अध्ययन करना चाहती है। राजनीति का अध्ययन प्रकृति विज्ञानों की तरह किया जाए, प्राकृतिक विज्ञानों की तरह तथ्यों का पता लगाया जाए और उनमें परस्पर सह संबंध को स्थापित किया जाए। दूसरे शब्दों में इसके अंतर्गत राजनीतिक तथ्यों के संबंध में सामान्य नियमों का निरूपण होना चाहिए ताकि उनके आधार पर यथार्थ राजनीति की व्याख्या की जा सके। यह व्यवहारवादी दृष्टिकोण अपनाता है। राजनीति विज्ञान के अध्ययन का केंद्र बिंदु व्यक्ति और उसका राजनीतिक आचरण है। राजनीतिक व्यवहार से तात्पर्य केवल पर्यवेक्षणीय राजनीतिक क्रियाओं से नहीं होता, वरन उन बोधात्मक, अभिप्रेरणात्मक एवं अभिवृत्त्यात्मक शक्तियों को भी इसमें शामिल किया जाता है जो मनुष्य की राजनीतिक मांगों, आशाओं, लक्ष्यों और मूल्यों को निर्धारित करती है। राजनीति के वैज्ञानिक अध्ययन के लिए वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग आवश्यक है। वैज्ञानिक पद्धति में निरीक्षण, सामान्यकरण, व्याख्या, भविष्यवाणी और निर्देश शामिल होते हैं। संक्षेप में कहें तो राजनीति विज्ञान इस पर बल देता है कि क्या है और क्यों है।
राजनीतिक जीवन की मूल प्रकृति पर चिंतन और मनन से राजनीतिक दर्शन की उत्पत्ति होती है। राजनीतिक दर्शन मूल्यों की व्याख्या पर बल देता है। इसका सरोकार आदर्शों तथा मानकों से है। राजनीति दर्शन के विषय में शुभ अशुभ, उचित अनुचित के निर्णय शामिल होते हैं। राजनीति दर्शन जिन स्थितियों की व्याख्या करना चाहता है, वे मानवीय जीवन की आवश्यकताओं, इच्छाओं और उद्देश्यों से संबंध रखती है। ये संकल्पना पर आधारित होते हैं। यह चिंतन वर्णात्मक और कल्पनात्मक दोनों प्रकार का हो सकता है, क्योंकि दार्शनिक केवल समाज का अध्ययन और विश्लेषण नहीं करता है, बल्कि उसके सुधार एवं उत्थान हेतु अपनी परियोजना भी प्रस्तुत करने के लिए प्रेरित होता है। प्लेटो, अरस्तु, मार्क्स, गांधी के विचार राजनीति दर्शन के अंतर्गत आते हैं। राजनीतिक सिद्धांत और राजनीतिक विचारधारा में भी अंतर है। राजनीतिक सिद्धांत को हम एक क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित ज्ञान के रूप में देखते हैं। इसमें राजनीतिक विषय का वर्णन करना, उसकी समालोचना करना तथा उसका पुनर्निर्माण करना शामिल होता है। अर्थात राजनीतिक सिद्धांत में तर्क का स्थान होता है, जिससे वाद विवाद की संभावना बनी रहती है। राजनीतिक सिद्धांतकार तटस्थ भाव से घटनाओं तथा व्यवहारों की व्याख्या करता है। उसके मन में किसी विशेष राजनीतिक उपक्रम के प्रति मोह या आकर्षण नहीं होता। वह किसी पूर्वाग्रह से नहीं घिरा होता है, जबकि विचारधारा वह युक्ति या मान्यताओं का समुच्चय है जिनके आधार पर किसी वर्तमान या प्रस्तावित राजनीतिक व्यवस्था को उचित ठहराने का प्रयत्न किया जाता है। विचारधारा विश्वास का विषय है। इसमें तर्क या वाद विवाद का स्थान सीमित होता है। यह लोगों को कार्यवाही की ओर प्रेरित करती है। इससे प्रेरित लोग प्रचलित व्यवस्था की रक्षा के लिए या नई व्यवस्था की स्थापना के लिए बहुत बड़ा त्याग करने को तैयार हो सकते हैं। विचारधारा राजनीति का अंग होती है। विचारधारा का प्रयोग शासक वर्ग अपने शासन को वैधता प्रदान करने के लिए करता है। जनता इसका प्रयोग क्रांति में सहयोग के रूप में कर सकती है और इसका यह सामाजिक आंदोलनों का आधार होती है। विचारधारा की प्रासंगिकता समय के साथ जुड़ी होती है। उदारवाद, मार्क्सवाद, फासिस्टवाद, गांधीवाद, नारीवाद आदि प्रमुख विचारधारा के उदाहरण हैं।
राजनीतिक सिद्धांत के दृष्टिकोण से उदारवाद और मार्क्सवाद विचारधारा काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि लगभग सभी राजनीतिक अवधारणाओं जैसे न्याय, समानता, स्वतंत्रता, अधिकार आदि का अध्ययन इन दोनों के माध्यम से अवश्य किया जाता है। लेकिन 20वीं सदी के उत्तरार्ध में अन्य दृष्टिकोण महत्वपूर्ण रूप से सामने आए, जिनमें नारीवाद और समुदायवाद प्रमुख हैं। इन्हें राजनीतिक सिद्धांत में शामिल करना आवश्यक हो गया है। उदारवाद एक व्यक्तिवादी विचारधारा है। इसके चिंतन के केंद्र में व्यक्ति की स्वतंत्रता है। यह मानता है कि मनुष्य एक बौद्धिक प्राणी है, उसे अपने हित और अनहित का ज्ञान है, इसलिए उसके निजी जीवन में किसी बाह्य संस्था जैसे राज्य या समाज का न्यूनतम हस्तक्षेप होना चाहिए। राजनीतिक व्यवस्था के रूप में प्रजातंत्र का और आर्थिक पक्ष में पूंजीवाद का समर्थन करते हैं। वर्तमान संदर्भ में कहें तो यह खुली राजनीतिक व्यवस्था और खुली आर्थिक व्यवस्था का समर्थक है। उदारवाद राजनीतिक और विधिक समानता का समर्थन करता है। मार्क्सवाद पूंजीवाद के प्रतिरोध में उपजी हुई विचारधारा है। इसे साम्यवाद के नाम से भी जाना जाता है। मार्क्सवाद पूंजीवाद के विसंगतियों का विश्लेषण करके यह संकल्पना करता है कि ऐसे समाज की स्थापना की जा सकती है जहां किसी प्रकार की असमानता न हो। एक ऐसा समाज जो वर्गविहीन व राज्यविहीन हो, जहां पर प्रत्येक व्यक्ति अपनी योग्यता के अनुसार कार्य करेगा और प्रत्येक व्यक्ति अपनी आवश्यकता अनुसार उपभोग करेगा। यह विचारधारा मानती है कि समाज में असमानता का कारण निजी संपत्ति है। यदि निजी संपत्ति का उन्मूलन कर दिया जाए तो एक समतामूलक समाज का निर्माण संभव है। ऐसा क्रांति के माध्यम से किया जा सकता है। मार्क्सवाद राज्य को शोषण का यंत्र मानते हैं। यह आर्थिक तथा सामाजिक समानता पर बल देता है। नारीवाद विचारधारा का अर्थ स्त्री को केंद्र में रखकर चिंता करना है। नारीवाद का इतिहास जे एस मिल की पुस्तक सब्जेक्शन ऑफ वुमन और मैरी वोल्सनक्राफ्ट की विंडिकेशन ऑफ वुमन राइट्स से शुरुआत मानी जाती है। लेकिन 1950 के दशक में यह विचारधारा काफ़ी सशक्त हो गई। नारीवाद के विषय काफ़ी विस्तृत हैं। इसमें पुरुष और स्त्री के मध्य समानता से लेकर वेश्यावृत्ति तक के अधिकार शामिल है।
समुदायवाद का विचार मार्क्सवाद के क्षीण होने के बाद व्यक्ति के स्थान पर समुदाय को अपना विषय मानती है। यह पूंजीवाद के भीतर ही उत्पन्न सोच है। पूंजीवाद की कमियों को दूर करने के लिए यह धारणा सामने आई। किसी भी शास्त्र के लिए यह जटिल प्रश्न होता है कि उसका अध्ययन कैसे किया जाए। राजनीति शास्त्र भी इसमें अछूता नहीं है। जब हम राजनीति व्यवस्था के विषय में सोचते हैं तो यह स्वाभाविक प्रश्न उठता है कि वहाँ की राजनीति कैसी है या अमुक देश का शासन स्वरूप कैसा है, वहाँ शासन व्यवस्था कैसे चलती है। इन्हीं प्रश्नों को समझने के लिए इन पद्धतियों की आवश्यकता होती है। राजनीति शास्त्र के अध्ययन की विधियों को दो दृष्टिकोण से देख सकते हैं, परंपरागत से और आधुनिक रूप से। परंपरागत विधियों में ऐतिहासिक, दार्शनिक, वैधानिक व संस्थात्मक दृष्टिकोण आते हैं, जबकि आधुनिक विधियों में व्यवस्था पदवलित, संरचनात्मक, कार्यात्मक रूप आते हैं। ऐतिहासिक पद्धति का मानना है कि किसी भी व्यवस्था को जानने के लिए उसके इतिहास को जानना आवश्यक है या समय को आधार मानकर एक ही व्यवस्था का दो समयांतराल में अध्ययन किया जा सकता है। दार्शनिक दृष्टिकोण यह जानने का प्रयास करता है कि कोई राजनीतिक व्यवस्था कैसी होनी चाहिए। दार्शनिक दृष्टिकोण मूल्यात्मक कथनों पर बल देता है। इसी प्रकार वैधानिक व संस्थात्मक दृष्टिकोण बताते हैं कि कोई संस्था किन वैधानिक मूल्यों और किन संस्थात्मक संरचनाओं के आधार पर कार्य करती है। ये विधियाँ दर्शाती हैं कि शासन का स्वरूप कैसा है। आधुनिक दृष्टिकोण वैज्ञानिक पद्धति अपनाने पर जोर देते हैं। यह पद्धति व्यवहारवादी क्रांति से प्रभावित है। आधुनिक दृष्टिकोण का कहना है कि राजनीतिक शास्त्र के अध्ययन में वही पद्धति अपनानी चाहिए जो वैज्ञानिक पद्धति विज्ञान के अध्ययन में प्रयोग की जाती है। यह तथ्यों की व्याख्या पर विशेष बल देती है। इसका जोर इस बात पर होता है कि क्या है, न कि क्या होना चाहिए। राजनीतिक सिद्धांत की कोई निश्चित विशेषता का निर्धारण कर पाना तो कठिन कार्य है, किंतु गहन अध्ययन के बाद ये बातें कही जा सकती हैं। कोई राजनीतिक सिद्धांत सामान्यतः किसी एक व्यक्ति विशेष की कृति होती है जो उसकी नैतिक और बौद्धिक सोच पर आधारित होती है। विचारक या सिद्धांतकार मानव समुदाय के राजनीतिक जीवन की घटनाओं व रहस्यों की व्याख्या करने की कोशिश कर रहा होता है। वह सिद्धांत सत्य या असत्य हो सकता है, लेकिन सिद्धांत के रूप में हमेशा मान्य होता है।
राजनीतिक सिद्धांत सामान्यतः मानव समुदाय, उसके द्वारा संगठित समाज तथा ऐतिहासिक घटनाओं से संबंधित प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयत्न करता है, उसकी व्याख्या करता है। वह विभेदों को निपटाने का उपाय और कभी-कभी क्रांतियों का समर्थन करता है। भविष्य के विषय में पूर्वानुमान भी व्यक्त करता है। व्याख्या और पूर्वानुमान के अतिरिक्त राजनीतिक सिद्धांत कभी-कभी ऐतिहासिक घटनाओं को प्रभावित करने के लिए सुझाव प्रस्तुत करता है और उनमें भागीदारी भी करता है। राजनीतिक सिद्धांत पूरी विचारधारा का आधार होता है। किसी चिंतक द्वारा प्रस्तावित कोई राजनीतिक सिद्धांत सामान्यतः हमेशा उस चिंतक की राजनीतिक विचारधारा को प्रतिबिंबित कर रहा होता है। यही कारण है कि जब विचारधाराओं के बीच विभेद होते हैं तो उसके फलस्वरूप विचारधाराओं अंतर्निहित सिद्धांतों के बारे में बहस चलती है। राजनीतिक सिद्धांत बहुत सारी क्रांतियों का प्रेरणा स्रोत रहा है, जिसमें मानवीय मूल्यों को पुनर्स्थापित किया जा सका। प्रजातंत्र, न्याय, समानता, स्वतंत्रता, अधिकार जैसी संकल्पनाओं के विकास में राजनीतिक सिद्धांत का बड़ा योगदान रहा है। राजनीतिक सिद्धांत लोगों को परस्पर विचार विमर्श और चर्चा परिचर्चा के लिए प्रेरित करता है। यह लोगों के लिए एक दूसरे के दृष्टिकोण को समझने में सहायक होती है। परस्पर संवाद स्थापित होने पर उनके मन में एक दूसरे के प्रति सद्भावना, सम्मान और सहिष्णुता की प्रवृत्ति को बल मिलता है। यह भावना राजनीतिक सिद्धांत के अध्ययन की सार्थकता सिद्ध करती है। राजनीतिक सिद्धांत के साधक परस्पर संवाद स्थापित करके अपने अपने पूर्वाग्रहों को त्याग करके राजनीतिक सत्य का पता लगाने की कोशिश करते हैं। राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक शब्दावली का सही सही अर्थ निर्धारित करने में सहायक होता है। यह संकल्पनाओं का स्पष्टीकरण करता है। इसके अंतर्गत राजनीतिक शब्दों के अर्थ को स्थिर करने का प्रयास होता है ताकि उससे जुड़ी भ्रांतियाँ व दुविधाओं को दूर किया जा सके और भिन्न-भिन्न दृष्टिकोण रखने वाले लोगों पर समान रूप से मान्य हो सके। राजनीतिक सिद्धांत के अध्ययन से हमें इतिहास की व्याख्या करने में सहायता मिलती है। किसी युग विशेष में प्रचलित राजनीतिक सिद्धांत से हमें तत्कालीन बौद्धिक वातावरण की जानकारी मिलती है और राजनीतिक संस्थाओं तथा राजनीतिक आंदोलनों से जुड़े हुए विचारों का पता चलता है। अतीत के राजनीतिक चिंतन की जानकारी हमें वर्तमान राजनीति और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समझने में भी सहायता करती है।
राजनीतिक चिंतन भी अन्य दार्शनिक चिंतनों की तरह एक उच्च कोटि की बौद्धिक उपलब्धि है। यह स्वयं में मूल्यवान है। जैसे प्रबुद्ध लोग साहित्य, संगीत और कला का सार तत्व जानकर अपने जीवन को सुरुचिपूर्ण बनाते हैं, वैसे ही राजनीति दर्शन का ज्ञान प्राप्त करके राजनीतिक विचारक अपनी सामाजिक चेतना को विकसित करना चाहते हैं। वे सत्ता की प्रकृति समझना चाहते हैं, जिसके निर्देशन में अपना जीवन बिताते हैं और अच्छी शासन प्रणाली की विशेषताओं को समझना चाहते हैं। अपनी राजनीतिक समस्याओं के समाधान के लिए हमें बहुत बार मानव स्वभाव, नागरिक के दायित्वों और अधिकारों तथा न्याय के सिद्धांतों के बारे में कई निर्णय करने पड़ते हैं। यदि हम ऐसे प्रत्येक प्रश्न पर नए सिरे से विचार शुरू कर देंगे तो यह कार्य बहुत कठिन हो जाएगा। राजनीतिक सिद्धांत के अध्ययन से हमें यह पता चलता है कि इन प्रश्नों पर अतीत के दार्शनिकों ने किस-किस तरह के विचार प्रकट किए हैं। उनके आधार पर हमें अपने निष्कर्ष तक पहुँचने में सहायता मिलती है। शासन के उद्देश्यों और उनकी पूर्ति के उपायों की समस्या पर समय-समय पर प्रस्तुत विचारों के आधार पर हम वर्तमान समाज की राजनीतिक आवश्यकताओं को समझ सकते हैं। राजनीतिक सिद्धांत का अंतिम उद्देश्य यही है कि कैसे मानव जीवन को राजनीतिक रूप से सर्वश्रेष्ठ बनाया जाए, सर्वश्रेष्ठ शासन प्रणाली कैसे प्राप्त की जाए आदि। आज का जो हमारा विषय था उसमें यह बताने का प्रयास किया गया कि राजनीतिक सिद्धांत क्या होता है और उसका क्या महत्व है। हमने यह भी समझाने का प्रयास किया कि राजनीति और राजनीतिक सिद्धांत अलग-अलग हैं। इसके अतिरिक्त हमने सीखा कि यह हमारे लिए क्यों आवश्यक है, सिद्धांत और विचारधारा में क्या अंतर है। समाप्त करने से पूर्व यह भी ध्यान रखना है कि जो राजनीतिक दृष्टिकोण जैसे उदारवाद और मार्क्सवाद विचारधारा काफ़ी महत्वपूर्ण है। समकालीन चिंतन में नारीवाद और समुदायवाद मुख्य हैं। आज हम अपनी चर्चा को यहीं पर विश्राम देते हैं। आपके प्रश्न और सलाह हमेशा आमंत्रित है। नमस्कार।